तो अभी हम एक नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, इंफ्रा स्ट्रक्चर, इंफ्रा स्ट्रक्चर, तो what do you mean by इंफ्रा स्ट्रक्चर, इंफ्रा स्ट्रक्चर का मतलब है, वो सारी फेसिलिटीज, क्या कहा, वो सारी फेसिलिटीज, किसी एरिया में कहो, किसी सिटी में कहो, कि जो उसके development के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होती है ठीक है it refers to the facilities जो उसके development के लिए बहुत जरूरी होती है तो infrastructure को हम ऐसे भी define कर सकते हैं it refers to the support system जिसके support पे पूरी country पूरी economy खड़ी है ठीक है support system जिसके अंदर जरूरी क्या है वो support system क्या करता है economic or social development करता है जिसके बिना हमारी country की economic or social development possible नहीं है और अगर हम उसको लेकर भी चलते हैं तो वो हमारे primitive age में होती है अगर हम उसको नहीं लेकर चलते हैं infrastructure को ठीक है तो infrastructure इतना ज़्यादा जरूरी है done मतलब इसके बिना आप develop कर ही नहीं सकते आप आगे जा ही नहीं सकते अगर एक समुंदर है ठीक है उसके आगे जाने के लिए उसको पार करने के लिए आपको क्या चाहिए आपको ship की requirement है ठीक है obviously अब आज के time पे हनुमान जी तो आएंगे नहीं आपको लेकर जाएंगे उड़ा के ठीक है तो you want what? ship to go further that is the case of this also अगर आपको आगे बढ़ना है तो आपको infrastructure की जरूरत है नहीं तो आप पिछड़े वे जमाने में रहे जाएंगे तो it refers to support system infrastructure को हम classify करते हैं दो parts में economic infrastructure and social infrastructure what is first of all economic infrastructure बचो अब यह photo देख सकते हो इसमें बहुत सारी चीज़े हमें clear कर रहा है कि economic infrastructure में क्या-क्या चीज़े आ रहे हैं तो it refers to such elements वो सारे elements जो support system की तरह काम करते हैं ऐसे की power, transport, communication जो जरूरी है किसके लिए production activity करने के लिए तो वो हमारा economic infrastructure में आता है ठीक है अगर इनकी supply abundant में available होगी बहुत जादा available होगी तो क्या होगा suppose करो power supply proper available हुआ तो production activity आपकी रुके की नहीं चलती रहे हैं अगर आपका transport proper available हुआ तो आप easily अपने goods को एक जगा से दूसरे जगा ले जा सकते हो और अगर आपका communication proper हुआ तो आप अपने सारी चीज़ों को एक time पे कहने का मतलब आप exchange जो है और better way में कर सकते हो तो तीन चीज़ों की abundance अगर हमें मिल जाए तो हमारी economy पता नी कहां की कहां पहुंच जाए और दूसरी side आता है हमारा social infrastructure जो हमारी society से related है जो हमारी health से related है हमारी यहां से related है ठीक है that means essay elements, essay support system जैसे कि school, college or hospital है जो social development के लिए required है अब social development का क्या मतलब होता है इत refers to human resource development यह कब अकर होती है यह तब ही अकर होती है जब हमारे पास healthy और efficient work force होती है क्या होती है हमारे पास healthy और efficient work force होती है that means कहने का मतलब यह है कि अगर हमारे school, medical college या यह कहो कि hospitals वगएरा अच्छे से develop होंगे तो हम लोग अच्छे से living कर पाएंगे और उससे क्या होगा social development होगी हमारा human resource जो है वो properly work कर पाएगा हमारा workforce properly work कर पाएगा that means कि economic infrastructure क्या करता है वो accelerate करता है बढ़ाता है process of growth और social infrastructure क्या करता है यह human development की growth को बढ़ाता है बात समझाई इधर बढ़ रहा है economy इधर बढ़ रहा है human development तो कहता है but economic growth incomplete है किसके बिना human development के बिना कहता है दोनों के दोनों complimentary है एक दूसरे से कैसे भीया कैसे हुआ यह धिहान से सोचो समझो यहां पर मैंने how भी लिखा है कैसे कैसे का answer यह है कि अगर हमारे economic development तो होती जाएगी कहने का मतलब हमारे पास energy के sources है हमारे पास better transport communication है बट दूसरे साइड लोग बिमार है उनको sickness है कुछ ना कुछ problem है तो क्या वो उस सारी economic infrastructure को use कर पाएंगे the answer is exactly no तो वो उसको use नहीं कर पाएंगे तो हमारी economic या हमारी growth dynamic कब होगी हमारी growth dynamic तभी होगी जब economic infrastructure या economic development के साथ social development भी combine होता है यह दोनों चीजें एक दूसरे को reinforce करती है दोनों एक दूसरे के बिना कुछ नहीं है nothing is there done then इसके बाद हम करने जा रहे हैं economic infrastructure क्यों जरूरी है